सो हेलो गाई स्वागय तो आपका हमारे इस चालर में तो चलिए शुरुआत करते हैं एक और नए एनिमी को जिसका नाम है रैन्टे गल्फरेंड और यह इस एनिमी का सीजन 3 है इस एनिमी की शुरुआत हमें काजुआ और चीजुरु को दिखाते हुए होती है जहां हम देख जो कि वो इससे काफी खुश होती है और emotional हो जाती है उसके बाद हम काजुआ को देखते हैं जो कि अपने laptop पे रातो राद जग कर उसी script पर काम कर रहा होता है फिर हम काजुआ को एक बड़ी सी बिल्डिंग में देखते हैं जहाँ पर कि वो एक प्रिडूसर के पास आया होता है अपनी स्क्रिप्ट को दिखाने फिर ये प्रिडूसर काजुआ को कहता है देखो काजुआ क्राउड फंड उठाना इतना भी आसान नहीं है जितना कि तु समझ रही हो इसमें तुमें काफी मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा फिर हम काजुआ को देखते हैं जो कि वो इस सब से काफी नाराज होता है फिर ये प्रिडूसर कहता है देखो काजुआ तुमें अपनी स्क्रिप्ट में काफी बदलाब करने पड़ेंगे फिर प्र से बरबाद करेगा, उसके बाद producer जो है, वो आभी के लिए काजुआ को इसके लिए मना कर देता है, उसके बाद हम रात का सीन देखते हैं, जहाँ पर कि काजुआ और चिजुरू आपस में बात कर रहे होते हैं, फिर काजुआ चिजुरू से बताता है आज सब के बारे में कि उनका कैसर प्रोजेक्ट आज शुरू होते ही बंद हो गया जिसे सुनकर चिजुरू ठोड़ा नाराध होती है फिर काजुआ चिजुरू को कहता है कि तुम अपना स्टेज नेम चेंज कर दो नहीं तो कॉलेज के सारे लोगों को पता चल जाएगा कि तुम पहले एक रेंटे गल्फरंट रह चुकी हो फिर चिजुरू कहती है ये मैंने पहले ही सोच रखा था लेकिन मैं अपने स्टेज नेम के साथ ही इस मोवी को करना चाहती हूं बहले ही लोग मुझे कुछ भी कहें फिर हम देखते हैं चिजुरू काजुआ को प्रेडियूसर कह देती है जिसे देखके काजुआ जो है वो ब्लेस करने लगता है और थोड़ा सौख होता है फिर काजुआ चिजुरू को कहता है देखो मुझे अपने स्क्रिप्ट के कुछ इमेजिस चाहिए होंगी तो क्या तुम मुझे वो कुछ इमेज दे सकती हो फिर चिजुरू कहती है ठीक है मैं तुम्हें अपने फोटोस दे दूंगी फिर हम काजुआ के राइट वाले रूम से एक लड़की को देखते हैं जहां पर कि लड़की कहती है तो में इतन पर चिजुरू काफी सर्मा जाती है उसके लड़की कहती है देखो मुझे बस इतना ही कहना था और मुझे अपने नए नेवरों के साथ लड़ाई नहीं करनी और उसके साथ यह लड़की यहां से चली जाती है फिर हम देखते हैं चिजुरू को थोड़ा बुरा लगता है लेकिन काजुरू के हालत थोड़ी खराव जाती है वो इस सबसे थोड़ा सौक होता है काजुरू को मनाने लगता है लेकिन चिजुरू कहती है उसने सही का हमें ऐसे बात नहीं करना चाहिए इसी के साथ चिजुरू अपने रूम में चली जाती है काजुरू इसे देखकर रोने लगता है फिर हम काजवा के मन में देखते हैं जहां पर कि वो इस लड़की को काफी हीट करता है फिर हम काजवा को कॉलेज में देखते हैं काजवा कहीं पर जा रहा होता है तब ही वो उस लड़की को देखता है और वो उसे देखकर किसी चीज के पीछे छुप जाता ह लेकिन वो लड़की काजवा को नोटिस कर लेती है और कहती है तुम तो मेरे नेवर हो ना तुम यहाँ पर क्या करें फिर काजवा बताता है मैं इस कॉलेज में सेकंड येर का स्टूडेंट हूं जहां पर ये लड़की कहती है इसका मतलब कि तुम मेरी सीनियर हो और मैं फर् राना दे काजववा मिनी शे कहता है मिनी क्या तुम मेरे सात बहर बात करो, उसके बाद हमें काजववा के लड़की एक लड़की सुन लेती ह 대 उसकी से यह यह चुदी making पर हम काजवा मिनी को देखते हैं जहां पर की काजववा मिनी से बता रहा की हो न ही we और कहता है मेरे और चिजुरों के बीच में जो भी बात हुई है वो तुम किशी को मत बताना फिर मीनी कहती है इसका मतलब कि लेट कर रहे पिर काजुआ कहता है नहीं ऐसी बात नहीं है और इसे देखके काजुआ थोड़ा awkward हो जाता हैitan फिर हम रात का सीन देख हम देखते है कि काजवा अपने लैप्टों में काम कर रहा होता है और वो थोड़ा टेंशन में होता है क्राउडफंडी उठाना इतना भी आसान नहीं है उसके बाद काजवा काफी पॉपलर स्टोरी को देखता है जहां पर कि वो एक वात को नूडिस करते है कि यह सारी कहानियां किसी ना क भी हो लेकिन इसे यह कानी बनाने के लिए चिजुरू की परमीशन लेनी पड़ेगी तब ही इसके फोन पर एक नोटिफिकेशन आता है जो भी चिजुरू का होता है और यह मैसेज चिजुरू का होता है चिजुरू कहती है मैं कुछ देर में तुमारे एक रूम में आ रही फिर Chisuru कहती है तो हम उसे स्क्रिप्न क्याम करें वरना हमें क्राउट फंडिंग उठाने में दिक्कत होगा। फिर हम Kazua को देखते हैं जो की Chisuru को देखता है और फिर उसे उसकी दादी की याद आती है जहाँ पर की वो कहती है मैं सिर्फ अपनी चिजुरू को एक बड़े परदे पर देखना चाहती हूँ जिसे देखके काजुआ मोटिवेट हो जाता है और वो फिर से अपनी स्क्रिप्ट पर काम करने लगता है फिर काजुआ कहता है हमें अपनी मूवी बनाने के लिए कम से कम 1.8 यन की जरूरत पड़ेगी फिर चिजुरू कहती है क्या हमारा इससे काम हो जाएगा फिर काजुआ कहता है वो ना तो चाहिए उसके बाद ये दोनों अपने सारे एक्सपेंज को जोड़ते हैं जहाँ पर की टोटल में 1.8 20 थाउजन यन आते हैं फिर चिजुरू काजुआ को फोकस देखकर अपने ग्रेंट फादर की याद आती है जहाँ पर की उसके ग्रेंट फादर की सिर्फ एक ही विस होती है काजुआ कहता है कि मैंने चिजुरू को कभी इतने पास से नहीं देख और ये सब देखकर काजुआ बावला वने लगता है उसके बाद चिजुरू का अपना एक फोटो दिखाती है और यह फोटो काफी क्यूट होता है जिससे देखके काजुआ अपनी फीलिंग में बहे जाता है उसके बाद काजवा चीजुरू को कहता है गर हमें अपनी स्क्रिप्ट के लिए क्राउड फंडिंग चाहिए तो हमें एक रियल स्टोरी बनानी पड़ेगी जिसके लिए हम तुमारी दादी की मदद ले सकते हैं मतलब कि हम तुमारी दादी पर एक मूवी बना सकते हैं जो की काफी हार टचिंग और इमोशनल काजवा चीजुरू से पूछता है अगर मैं ये सब स्क्रिप्ट में लिख दू तो तुम मुझे नाराज तो नहीं हो अब चीजुरू कहती है मुझे इससे कोई फरक नहीं पड इससे को जल्दी खतने लगता है और इसे देकर चीजुरू पूछ गया तुम्हें ये खाना पसंद तो आरा है ना और फिर काजुआ कहता है हाँ मुझे एक खाना बहुत पसंदार, सीधी बात कहें तो जिससे प्यार होता है उसके हाथ का खाना तो क्या, उसके हाथ का पानी भी मीठा लगने लगता है, तो काजुआ क्या चीज है, उसके कुछ देर के बाद चिजुरु अपने घर पर बापि दूँगा जिसे देखके चिजुरू कहती है तुमें इसकी कोई भी जरूरत नहीं पड़ेगी तुम अपने सैलरी को इसके लिए मत लगाना फिर काजवा कहता है देखो ये सपना तुम्हारा नहीं है ये सपना मेरा भी है जिसे देखके चिजुरू बलेस करती है और काफी ख फुस होती है फिर चिजुरू कहती है ठीक है लेकिन तुम अपने उपर ज्यादा प्रैसर मत लेना अकर तुम्हें मेरी जरूरत पड़े तो तुम मुझे कभी भी बुला सकते हो फिर चिजुरू गेट खुलकर बाहर जाने लगती है तब गेट के सामने रूका खड़ी होती ह और यह तीनों एक दूसरे को देखकर सौफ होते हैं फिर रूका कहती है तुम दोनों एक रूम में क्या कर रहते हैं और इसी के साथ यह एपिसोड यहीं पर खतम हो जाता है सो गाइस मुझे बताए क्या मैं इस एनिमे को कंट्यूनियू करूँ चलिए इस एपिसोड को यहीं पर खतम करते हैं हम मिलते हैं आपको अगले एपिसोड में तब तक के लिए सुकरिया